यूट्यूब, मैं हूं प्रिंस desi programmer से और स्वागत है सबका पाइथन की एक और नई वीडियो में, जहां पर हम बात करने वाले हैं एक बहुत ही ज़्यादा रिकमेंडेड और सजेस्टेड टॉपिक के बारे में, और वो है कि हम पाइथन की फाइल को एक ई एक्स ई यानी स्टैंड अलोन एग्जीक्यूटेबल फाइल में कैसे कन्वर्ट कर सकते हैं। इस टॉपिक को बहुत सारे लोगों ने पूछा था कमेंट्स के थ्रू, इनबॉक्सेस के थ्रू, तो इसलिए मैं इस पर एक वीडियो बना रहा हूँ। और मुझे एक्चुअली पता चला कि थ्री पॉइंट सिक्स के लिए जब मैंने इसे सीखा था तो ये प्रॉब्लम एक्चुअली बहुत आसान था, बट पाइथन थ्री पॉइंट सेवन के लिए ये थोड़ा सा मुश्किल हो गया है। इसलिए हम इस वीडियो में सारे एरर्स के बारे में भी बात कर लेते हैं कि क्यों प्रॉब्लम्स आ रही हैं। अब अगर आपको नहीं पता है कि एक डॉट पाई फाइल को डॉट ई एक्स ई में कन्वर्ट करने की जरूरत क्यों आ पड़ती है, तो मैं यहाँ पे बहुत सारी थ्योरेटिकल बातें नहीं करने वाला हूँ। हम सीधे प्रैक्टिकल बात करेंगे कि प्रैक्टिकली हम ये काम को कैसे कर सकते हैं। बट थ्योरेटिकली मैं दो सिंपल पॉइंट्स बताना चाहूँगा। सबसे पहली बात यह है कि अगर मैं किसी को अपनी पाइथन फाइल डायरेक्टली शेयर करता हूं तो वो इंसान मेरे पूरे कोड को पढ़ सकता है। तो इस तरह से अगर मैं कभी चाहूँ कि मैंने कुछ ऐसा क्रिएट किया है जो मैं अपने किसी दोस्त या किसी को शेयर करना चाहता हूँ, बट मैं ये नहीं चाहता हूँ कि वो मेरे इस कोड को पढ़ सके, तो हमें एक एग्जीक्यूटेबल फाइल बना के देनी होगी ताकि वह उसे डायरेक्टली रन कर सके। दूसरी बात यह है कि यूजुअली हम एग्जीक्यूटेबल फाइल्स बनाकर ही देते हैं जब भी हम इस चीज़ को डिलीवर करते हैं किसी प्रोडक्ट को। इससे फ़ायदा ये भी होता है कि हमें किसी पाइथन फाइल को एग्जीक्यूट करने के लिए यानी कि रन करने के लिए पाइथन इंटरप्रेटर की ज़रूरत होती है। अब हम हमेशा अपने एंड यूज़र को ये तो नहीं कह सकते कि आप पाइथन इंटरप्रेटर डाउनलोड इंस्टॉल करके रखो, तो ऐसे में एक E X E file byte code होता है, मशीन कोड होता है जो डायरेक्टली एग्जीक्यूट हो जाता है, और एक ऐसा कंप्यूटर जिसमें पाइथन इंटरप्रेटर नहीं है वहाँ पर भी हम एक ई एक्स ई फाइल को एग्जीक्यूट कर पाएंगे। तो और भी बहुत सारे रीजन्स हैं जिन कारण हम ई एक्स ई में कन्वर्ट करते हैं। तो फिलहाल हम आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि काम कैसे करना है। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे ओपन कर लेता हूँ अपना कमांड विंडो, और ओके ये मेरे दूसरे स्क्रीन पे खुल गया। ट्रैक करते से यहाँ पे, और यहाँ पे अगर आप देख सकते हैं ऑलरेडी आपको एक फाइल दिख रही है कैलकुलेटर, जो कि मैंने tkinte tutorials में बनाया था। तो सबसे पहले मैं इसे पाइथन को यूज़ करके इस फाइल को रन करता हूँ और आप आउटपुट देख सकते हैं जो कि अगेन दूसरे स्क्रीन पर है। ओके, तो ये रहा आउटपुट। आप देख सकते हैं काम कितना सिंपल हो रहा है। Twelve plus three is equal to okay fifteen into six is equal to ninety. Fine, तो काम बन रहा है। ये हमारा कैलकुलेटर था जो ऑब्वियसली काम करता था। अब अगर मैं बात करूं कि इसे मैं कैसे एक स्टैंड अलोन एग्जीक्यूटेबल फाइल में कन्वर्ट कर सकता हूं, तो सबसे पहले मुझे कुछ कुछ चीज़ों को चेक करना पड़ेगा और वो आपको भी चेक करना पड़ेगा। सबसे पहले हम देखेंगे कि हमारे पास पाइथन का वर्जन कौन सा है, जिसके लिए हम यूज़ करेंगे Python space double hyphen version. Enter hit करेंगे और आपको अपने कंप्यूटर में पाइथन का वर्जन दिख जाएगा। अब ये वर्जन आपके में कुछ भी हो सकता है, three point seven, three point six, three point five, three point four, but make sure कि ये मोस्टली थ्री एक्स ही हो, यानी कि थ्री पॉइंट समथिंग हो और थ्री पॉइंट फोर ही हो। और अगर आप ये वीडियो आज देख रहे हैं तो मोस्ट प्रोबेबली आपके पास थ्री पॉइंट सेवन होना ही चाहिए। इसके बाद हम चेक करेंगे कि हमारे पास पिप का वर्जन कौन सा है।
पिप का वर्जन आपके में कुछ भी हो सकता है। और राइट now पिप का जो लेटेस्ट वर्जन है वो है नाइनटीन पॉइंट वन या शायद फोर भी आ गया आज सुबह सुबह, बट मेरे पास एटीन पॉइंट वन है। और इसी चीज़ को आपको यहाँ पे ध्यान देना है। जिस मॉड्यूल को हम यूज़ करते हैं इस पाइथन फाइल को स्टैंड अलोन एग्जीक्यूटेबल में कन्वर्ट करने के लिए, जिसका नाम है पाई इंस्टॉलर। एक्चुअली इस मॉड्यूल को अगर आप पिप नाइनटीन पॉइंट समथिंग को यूज़ करके इंस्टॉल करने की कोशिश करेंगे तो एरर थ्रो करता है, जिस कारण अगर आपके पास पिप नाइनटीन है तो I mean nineteen point something है, या फिर आपके पास सेवनटीन पॉइंट समथिंग भी है, तो आपको अपग्रेड या डाउनग्रेड करना पड़ेगा अपने पिप को एटीन पॉइंट वन के लिए। अब ये कैसे करेंगे तो काफ़ी आसान है, आपको यूज़ करना है pip install pip is equal to is equal to eighteen point one, यानी double is equal to eighteen point one. Simple command है, मैं डिस्क्रिप्शन में भी ये दे दूंगा, pip install pip is equal to is equal to eighteen point one, और ये पिप के एटीन पॉइंट वन वर्जन को इंस्टॉल कर लेगा। अब मेरे पास दो चीज़ है, मेरे पास पाइथन है थ्री पॉइंट सेवन, पिप है एटीन पॉइंट वन। अब मैं आगे बढ़ सकता हूँ। फाइन, अगर मैं इंटर हिट करूँ फिलहाल, यानी कि ऑब्वियसली मेरे पास ऑलरेडी एटीन पॉइंट वन है, बट फिर भी अगर मैं इंटर हिट करूँ तो आप देख सकते हैं हमें मिलेगा रिक्वायरमेंट ऑलरेडी सेटिस्फाइड, और यहाँ पर आपको दिख रहा है कि मुझे इसे अपग्रेड करना चाहिए, और ऑब्वियसली आप अपग्रेड कर सकते हैं एक बार अगर आप पाई इंस्टॉलर इंस्टॉल कर लें तो। और ये काफ़ी आसान बात है, हमारे पास यहाँ पे सिंपल सा कमांड है, डायरेक्ट कमांड है, जिसे यूज़ करके हम अपग्रेड कर सकते हैं। अब बात करते हैं अपने इस मॉड्यूल को इंस्टॉल करने की, जिसके लिए हमें यूज़ करना होगा pip space install space pyinstaller। ठीक है, एंटर हिट करेंगे और ये मॉड्यूल इंस्टॉल हो जाएगी। एक्चुअली इस वीडियो में मैं दो मॉड्यूल्स के बारे में बात करने वाला हूँ। सबसे पहला तो ये है पाई इंस्टॉलर, जो कि आप देख सकते हैं कितनी आसानी से इंस्टॉल हो गया। ऑब्वियसली मेरे पास पहले से था, लेकिन आप जब ये कमांड रन करेंगे तो ये इंस्टॉल हो जाएगा, बिल्कुल भी कोई प्रॉब्लम नहीं होगी अगर आपके पास पाइथन थ्री पॉइंट समथिंग है तो, और अगर आपका पिप वर्जन एटीन पॉइंट वन ही है तो। तो एक तो हम बात करेंगे पाई इंस्टॉलर के बारे में और दूसरा हम बात करेंगे auto py to exe के बारे में। दोनों मॉड्यूल जो है जो ऑलमोस्ट सेम है। एक्चुअली पाई इंस्टॉलर एक कंसोल मॉड्यूल है, यानी कि हम कंसोल में कमांड्स टाइप करते हैं और ये हमारे लिए काम करता है, जबकि auto py to exe जो है वो एक जी you I window show करता है जहाँ पर हम एग्जीक्यूटेबल क्रिएट कर सकते हैं। Auto py to exe भी पाई इंस्टॉलर को ही यूज़ करता है क्रिएट करने के लिए, तो इसलिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी है पाई इंस्टॉलर को इंस्टॉल करना। ठीक है, जो दूसरा मॉड्यूल है उसके बारे में हम बाद में बात करेंगे, फिलहाल हम पाई इंस्टॉल के साथ काम करने की कोशिश करते हैं। अगर मैं डी I R command को फायर करूँ तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर मेरे पास है कैलकुलेटर डॉट पाई, और इसी कैलकुलेटर डॉट पाई को मैं कन्वर्ट करना चाहता हूँ एक ई एक्स ई में। ठीक है, काम काफ़ी सिंपल है, हमें यूज़ करना होगा py I N S T A double L E R pyinstaller space, हमारे कुछ ऑप्शंस आएंगे और इसके बाद हमें देना होगा अपने फाइल का नाम। अब यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शंस हैं, आप इजीली गूगल कर सकते हैं पाई इंस्टॉलर के ऑफिशियल डॉक्यूमेंटेशन में, लेकिन मोस्ट जो ऑप्शंस हमें चाहिए होंगे वो ये होंगे। सबसे पहले हमें चाहिए होगा वन फाइल, जिसका मतलब होता है कि मुझे एक ही एग्जीक्यूटेबल फाइल चाहिए, एक पूरी डायरेक्टरी नहीं चाहिए। हम एक पूरी डायरेक्टरी मिलेगी तो हमें लिटरली एक जिप फाइल मिलेगी।
वन फाइल सबसे पहला ऑप्शन। दूसरा है कंसोल या नो कंसोल। नो कंसोल का मतलब ये होगा कि जब हम रन करेंगे सपोज इस कैलकुलेटर डॉट पाई को, तो हमें ये सी एम डी कंसोल नहीं दिखेगा बैकग्राउंड में। अगर मैं इस नो कंसोल ऑप्शन को यहाँ पे ना डालूं तो पहले एक सी एम डी खुलेगा, एक कमांड प्रॉम्प्ट खुलेगा और फिर एक हमारा इस कमांड प्रॉम्प्ट के थ्रू हमारा वो जी you I window खुलेगा। ठीक है, तो वन फाइल वन फाइल और नो कंसोल, और लास्ट में हमें देना होगा अपनी फाइल का नाम जो कि calculator dot py. Enter it करते हैं और अब यहाँ पे कुछ प्रोसेसेस होंगे, थोड़ा समय लग सकता है, वेट करें और फिर बन जाएगा हमारे लिए एक एग्जीक्यूटेबल फाइल। यहाँ पर आप देख सकते हैं अभी यहाँ पर मुझे मिला कैलकुलेटर डॉट स्पेक, एक स्पेसिफिकेशंस है, बिल्ड और डिस्ट। डिस्ट फोल्डर में हमारे लिए एक एग्जीक्यूटेबल फाइल बनके तैयार हो जाएगी थोड़ी देर में। अभी ये फाइल तैयार नहीं है, आप देख सकते हैं कुछ प्रोसेसेस रन कर रही हैं, तो just wait for this processes to finish. तो फाइनली आप देख सकते हैं कि सारे प्रोसेसेस कंप्लीट हो गए हैं और अब आपको डिस्ट नाम की डायरेक्टरी में फोल्डर में एक आपको एप्लीकेशन मिलेगी जो कि होगी कैलकुलेटर, सेम नेम रहता है। और अगर आप प्रॉपर्टीज़ में चेक करें तो आप देख सकते हैं कि ये एक ई एक्स ई फाइल है, ठीक है, एक एप्लीकेशन है, डायरेक्ट एग्जीक्यूटेबल एप्लीकेशन। और अगर मैं इस पर डबल क्लिक करूं तो ये अब डायरेक्टली हमारे लिए कैलकुलेटर ओपन कर देगा। हमें अगर सपोज़ मैं इसे किसी ऐसे पर्सन को दूं जिसके पास पाइथन इंटरप्रेटर इंस्टॉल्ड नहीं है, तो उनके लिए भी ये डायरेक्टली कैलकुलेटर को ओपन कर देगा। प्रोसेस थोड़ा स्लो हो जाता है पाइथन को एग्जीक्यूटेबल में कन्वर्ट करने के बाद। आप देख सकते हैं सिंपल सी फाइल यहाँ पे सेवन मेगाबाइट्स की हो गई है। तो थोड़े, और यही कारण है कि एक्चुअली पाइथन को कभी भी, एक्चुअली ये खुल चुका है मेरे दूसरे स्क्रीन पे, जिसे मैं ट्रैक करता हूँ। तो ये कारण है जिस कारण पाइथन से कभी भी हम डायरेक्टली एग्जीक्यूटेबल्स नहीं बनाते। आप देखेंगे बाद में कि हम सी प्लस प्लस को यूज़ करते हैं और जो मेरे पाइथन स्क्रिप्ट्स होते हैं वो बेसिकली बस सपोर्ट में रहते हैं। बट एनीवे यहाँ पे मेरा कैलकुलेटर ओपन हो चुका है, आप देख सकते हैं काम सेम कर रहा है, twelve plus three is equal to fifteen और सो ऑन, यानी कि हमारा काम बन जा रहा है। तो अब ऑलमोस्ट आप समझ चुके होंगे कि कैसे हम pyinstaller module को यूज़ करके पाइथन से एक डायरेक्ट एग्जीक्यूटेबल को क्रिएट कर सकते हैं। अभी अगर आप जानना चाहते हैं कि auto py to E X E को यूज़ करके हम कैसे एक जी you I window के थ्रू ये काम कर सकते हैं, जिसमें आपको ये कमांड्स याद रखने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी, तो उसके बारे में बात कर लेता हूँ। काफ़ी सिंपल है। अगेन आपको फायर करना होगा कमांड जो कि हम हमेशा फायर करते हैं किसी भी मॉड्यूल को इंस्टॉल करने के लिए, वो है pip install auto hyphen py hyphen to hyphen E X E. Again ये कमांड्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, तो आपको ऐसे कुछ याद रखने की ज़रूरत नहीं है, आप जब चाहे तब डायरेक्ट डिस्क्रिप्शन खोल के देख सकते हैं। तो यहाँ पे अगेन मैं इसे रन करूँगा तो ऑब्वियसली मेरे सारे आउटपुट्स यही है, रिक्वायरमेंट ऑलरेडी सेटिस्फाइड। आपको थोड़ा समय लग सकता है इसे इंस्टॉल करने में। इंस्टॉल होने के बाद हमें क्या करना है, डायरेक्टली हमें टाइप करना होगा auto Py to exe console से एंटर हिट करेंगे और अब ये क्या करेगा, ये हमारे लिए एक जी you I window खोल देगा जिसे यूज़ करके हम पाइथन फाइल्स को यानी स्क्रिप्ट्स को डायरेक्टली कन्वर्ट कर सकेंगे ई एक्स ई में। तो इसने मैं दूसरे विंडो पे ये काम किया है, इसे मैं वापस ला देता हूँ अपने इस मेन विंडो पे। एक्चुअली ये एक ई ई एल मॉड्यूल को यूज़ करता है, जिस कारण आप देख सकते हैं कि ये बेसिकली एक लोकल होस्ट सर्वर स्टार्ट करेगा। बट आप ध्यान दें यहाँ पे सबसे पहले कि ये स्क्रिप्ट की लोकेशन है, वन फाइल या वन डायरेक्टरी, कंसोल बेस्ड या window based, hide the console, icon डाल सकते हैं हम, एडिशनल फाइल डाल सकते हैं हम, और एडवांस में कुछ ऑप्शंस को हम ऐड कर सकते हैं जो कि आप खुद रिसर्च कर सकते हैं, जैसे कि output directory and so on. But एक चीज़ आप आप ध्यान दें कि ये भी बेसिकली pyinstaller को ही यूज़ कर रहा है। आप यहाँ पे देख सकते हैं जो कमांड रन होगा वो pyinstaller command ही होगा। तो फिर भी आपको एक बार दिखाने के लिए मैं ओपन कर ले रहा हूँ इसे, और यहाँ पर मैं अगर जाऊँ अपने डेस्कटॉप पे तो py to exe और यहाँ पे मेरे पास है कैलकुलेटर, सेलेक्ट कर लेता हूँ, ओपन करते हैं इसे, और फिर यहाँ पे ये वन फाइल होना चाहिए, विंडो बेस्ड होना चाहिए, कंसोल को हाइड कर देते हैं। एडवांस में जाके मैं जो फोल्डर पाथ है इसे भी मैं स्विच कर दे रहा हूँ। मैं आउटपुट को अपने इसी फोल्डर में सेलेक्ट कर ले रहा हूँ। आप देख सकते हैं सेम मिल सेम मिल रहा है मुझे। सेलेक्ट फोल्डर, काम बन गया। ठीक, नीचे आते हैं, बहुत सारे ऑप्शंस होंगे एडवांस्ड में, इसे बंद कर देते हैं हम। अब आप देख सकते हैं एक pyinstaller command ही है जो फायर हो रहा है, pyinstaller hyphen y space hyphen f space hyphen w so on. But anyway हमें फ़िलहाल इसके बारे में बिल्कुल भी टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है कि ये कौन सा कमांड फायर हो रहा है। हमें बस क्लिक करना है convert py to exe और आप देख सकते हैं ये प्रोसेस होगा जो कि अभी हमारे कंसोल विंडो में हो रहा था, यहाँ पे हमें आउटपुट में दिख रहा है। और कन्वर्ट होने के बाद हमें अगेन एक calculator dot E X E file मिल जाएगी जो कि हमने pyinstaller को यूज़ करके क्रिएट किया होगा, बट यहाँ पर हमें एक जी you I window मिल रहा है auto py to exe के कारण। तो बस वेट करते हैं इसके कन्वर्ट होने का। तो आप देख सकते हैं कि प्रोसेस कंप्लीट हो गया है। यहाँ पर एक छोटी सी चीज़, एक एरर है, आई I mean mean, अगर मैं इस पर क्लिक करूँ ओपन आउटपुट फोल्डर तो लिटरली हमें एक एरर मिलता है कि explorer is not recognised. But anyway हमें पता है कि आउटपुट फोल्डर क्या है क्योंकि हमने उसे खुद दिया था। तो py to exe में अगर मैं जाऊँ तो आप देख सकते हैं कि अब यहाँ पर एक और एप्लीकेशन है जो कि है कैलकुलेटर। ध्यान दें डिस्ट में हमें जो एप्लीकेशन मिलती है double seven two three bytes की है, किलो बाइट्स की लिटरली, और ये double seven two six kilo bytes की है। दोनों बिल्कुल ऑलमोस्ट सेम ही है, फ़र्क बस इतना है कि एक में हम डायरेक्टली pyinstaller को यूज़ कर रहे हैं, दूसरे में हम जी you I use करने के लिए auto py to exe module को यूज़ कर दे रहे हैं। इसे अगर मैं यहाँ पे लॉन्च करूँ तो थोड़ा समय लगेगा, I mean बहुत ज़्यादा भी नहीं, बहुत कम लगेगा, और हमारा ये कैलकुलेटर जो प्रोग्राम है ये ओपन हो जाएगा बिना किसी कंसोल विंडो के और बिना ही पाइथन इंटरप्रेटर के।
तो बस फिलहाल आज की इस वीडियो में बस इतना ही। हमने सीखा कि हम कैसे पाइथन को यूज़ करके एक स्टैंड अलोन एग्जीक्यूटेबल फाइल को क्रिएट कर सकते हैं। पाई इंस्टॉलर मॉड्यूल के बारे में हमने जाना और हमने ये भी जाना कि auto py to exe को हम कैसे यूज़ कर सकते हैं। ये रहा हमारा calculator, twelve plus three is equal to fifteen. और ऐसे आप इसे चाहे तो आसानी से अपने किसी फ्रेंड को शेयर कर सकते हैं और उसे पता नहीं चलेगा कि हमने इसे पाइथन में किस लैंग्वेज में बनाया है। सबसे पहले तो उसे ये भी नहीं पता चलेगा। अगर उसे आपने बता भी दिया कि आपने पाइथन में कोड किया या किसी और लैंग्वेज में कोड किया तो कैसे कोड किया है ये भी उसे पता नहीं ही चलेगा। तो आउटपुट को मैं यहाँ पे क्लियर कर लेता हूँ, बंद कर लेता हूँ। अब आपने चीज़ों को सीख लिया है तो बस अगर आपको ये वीडियो पसंद आई, क्योंकि ये आप लोगों ने ही मांगा था, तो बस लाइक बटन को प्रेस करें। I'll catch you up soon in the next video.